पिछले हफ्ते मैंने rocketry movie देखी r madhavan की, जो nambi narayanan इसरो साइंटिस्ट जो हैं उनकी कहानी पर बेस्ड है। और इस हफ्ते काफ़ी जिज्ञासा जागने के बाद मैंने किताब पढ़ी है nambi narayanan की ऑटोबायोग्राफी, जिन्हें उन्होंने पत्रकार अरुण राम के साथ मिलकर लिखा है। और मुझे लगता है कि ये जो ऑटोबायोग्राफी है ये उनकी कहानी का much closer version to reality है फिल्म के कंपैरिजन में। जिनने फिल्म देखी है, जिनने फिल्म नहीं देखी है, उन वो सभी इस वीडियो को देख सकते हैं, उन्हें अच्छा खासा अंदाज़ा लग जाएगा उनकी कहानी के बारे में। कुछ मेजर stark differences जो मुझे फिल्म और एक्चुअल कहानी में समझ में आए वो डिस्कस कर लेते हैं एक एक करके। सारे डिस्कस नहीं करेंगे, बहुत सारे हैं, लेकिन कुछ जो बड़े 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 ही क्लाइमेक्स वाले सीन थे जिनको बहुत नाटकीय तरीके से पेश किया गया और वो हमारे जहन में बस गए, लेकिन असलियत उनसे काफ़ी अलग है, उन्हें एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। जिस तरीके से nambi narayanan को अरेस्ट किया जाता है, हथकड़ी लगाकर घसीटते हुए उन्हें पुलिस ले जाती है पुलिस जीप में। दरअसल ऐसा नहीं हुआ था, उन्हें पता था कि उनकी गिरफ्तारी हो सकती है। ये हेड थे क्रायोजेनिक्स डिपार्टमेंट के और उनके डेप्यूटी शशि कुमारन, उनको अरेस्ट कर लिया गया था कुछ दिन पहले। और ये अटकलें चल रही थी कि nambi narayanan को भी अरेस्ट किया जा सकता है। तो उस सुबह जिस दिन इनका अरेस्ट होता है, कुछ दोस्त इनके पास आते हैं और उन्हें बताते हैं कि उन्हें आईबी से ये इंटेल मिली है कि आज nambi narayanan को गिरफ्तार किया जा सकता है। तो nambi narayanan थोड़ा तो चौंकते हैं पहले, फिर उसके लिए तैयार होते हैं, अपने लड़के को फोन लगाते हैं, वो बताते हैं कि आज हमारी गिरफ्तारी हो सकती है, पैसे वैसे की चिंता मत करना, इन अंकल के पास से तुम ले सकते हो, ऐसा कर सकते हो, सारी तैयारियां कर देते हैं और उसके लिए वो पूरी तरीके से तैयार रहते हैं। फिर पुलिस आती है, पुलिस उन्हें आकर शौक नहीं कर देती है, धक्के मार के नहीं निकालती है। पुलिस उनसे कहती है डीआईजी साहब ने आपको मिलने के लिए बुलाया है। तो वो कहते हैं कि तुम मुझे अरेस्ट कर रहे हो? तो बोलते हैं नहीं नहीं, डीआईजी साहब ने आपको मीटिंग के लिए बुलाया है। पुलिस की जीप में पीछे नहीं बिठाया था, आगे बिठा करके बिना हथकड़ी बांधे लेके गए थे थाने तक। दूसरा एक सीन जो हमें दिखाया, एक धारणा हमारे मन में बस गई कि कैसे फ्रांस जाकर के विकास इंजन की टेक्नोलॉजी डेवलप करी गई। वो एक सीक्रेट मिशन था जिसके लिए इसरो के साइंटिस्ट को ट्रेन किया गया और एक खुफिया तरीके से उनकी नाक के नीचे से वो टेक्नोलॉजी हमारे वैज्ञानिक समझ करके ले आते हैं। तो असल में क्या हुआ था कि इंडिया और फ्रांस के बीच टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र को लेकर विकास इंजन, जो लिक्विड प्रोपल्शन इंजन था इंडिया का पहला, जिसे फ्रांस ऑलरेडी बना चुकी थी, उसका नाम था वाइकिंग इंजन, उसी का रेप्लिका सॉर्ट ऑफ इंडिया ने क्रिएट किया विकास इंजन। उसके टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र को लेकर एक कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ था और इंडिया को तो टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र मिला फ्रांस से, बदले में हमने ये कहा था कि हम आपको चीप मैन पावर देंगे स्किल्ड साइंटिस्ट की, क्योंकि उनके यहाँ साइंटिस्ट हायर करना वो सारी चीज़ों के लिए बहुत महंगा पड़ रहा था। तो इंडिया ने कहा हमारे यहाँ से सस्ते में साइंटिस्ट ले लीजिए और बदले में हमें ये टेक्नोलॉजी सीखने को दे दीजिए। तो उनको सब पता था कि ये सारा हो रहा है और इंडियन साइंटिस्ट यहाँ पर रह करके इस टेक्नोलॉजी को रेप्लिकेट करने की कोशिश कर रहे हैं। तो कोई खुफिया तरीके से नहीं हुआ था, जैसे कि दिखा रहे हैं कि इनकी ट्रेनिंग हो रही है कि तुम फ्रेंच सीख रहे हो लेकिन उनको पता नहीं चलना चाहिए कि तुम्हें फ्रेंच आती है और फिर वहाँ पे जा कर के हमें सीक्रेट्स निकालने हैं। तो ऐसा नहीं है, मतलब इन्होंने फ्रेंच सिखाने की कोशिश की थी, वो तो ज़रूरी ही था उनसे कम्युनिकेट करने के लिए। और होता ये है असल में कि जब इंडियन साइंटिस्ट वहाँ पे जाते हैं अपनी कच्ची पक्की फ्रेंच के साथ, तो वहाँ जाके उन्हें रियलाइज़ होता है कि वो तो कम्युनिकेट ही नहीं कर पा रहे हैं फ्रेंच साइंटिस्ट से। तो एस ई पी जो कंपनी है जो रॉकेट इंजन बना रही थी, जहाँ से इंडिया सीख रहा था, उन लोगों ने ही फ्रेंच सिखवाई इंडियन साइंटिस्ट को ताकि बेहतर कम्युनिकेशन हो सके और फिर वो टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र की जो पूरी प्रोसेस है वो स्मूथली हो सके और उनका काम भी हमारे इंडियन साइंटिस्ट स्मूथली कर सकें, इसलिए वो उनने खुद ही सिखाई थी लैंग्वेज। हाँ, ये बात ज़रूर है कि फ्रेंच पहले इंडियंस को बहुत हल्के में ले रहे थे कि अरे ये क्या सीख पाएंगे, तुम लोग कह रहे हो कि आके यहाँ पे सीख लोगे लेकिन ये इतना आसान नहीं है। ये धारणा ज़रूर थी और वहाँ पे जाके इंडियन साइंटिस्ट ने, इंडियन वर्कर्स ने उस चीज़ को तोड़ा और काफ़ी काम के साबित हुए उनके लिए। और जो दूसरा आरसीडी वाला जो विभाग था जिसमें फॉरेनर्स की इजाज़त नहीं थी, रॉकेट इंजन की टेक्नोलॉजी को मास्टर करने के लिए उसमें जाना ज़रूरी था, तो उसको लेकर जो एक सीन दिखाया है कि हाँ वो थोड़ा ठीक है कि आरसीडी में इंडियंस की इजाज़त नहीं थी, लेकिन इनने फिर एक चीज़ पता करी कि इनका स्टेबिलिटी मार्जिन थोड़ा कम है, वो उन्हें बताया तो इनने कंसिडर किया उस चीज़ को और फिर nambi narayanan को आरसीडी में शामिल किया गया जो कि एक विभाग था इंजन बनाने का, और फिर वहाँ से ये पूरी रॉकेट टेक्नोलॉजी वो मास्टर करते हैं। ये पूरा एपिसोड किसी चालाकी पे या सीक्रेसी पे बेस्ड नहीं था, बल्कि ये एक अच्छे कोऑपरेशंस और अच्छे रिलेशंस पे बेस्ड था जिन्हें nambi narayanan ने और बाकी साइंटिस्ट ने वहाँ जाकर स्टैब्लिश किया और फ्रेंच ने हमारी मदद करी फिर उस चीज़ को अकम्प्लिश करने के लिए। nambi narayanan तो अपनी किताब में यहाँ तक लिखते हैं कि उन्होंने भारत की स्पेस टेक्नोलॉजी में इस हद तक मदद की है कि उसके जो हेड हैं, एसईपी के हेड, जो वो रॉकेट इंजन बना रहे थे हमारे, तो उनको पद्मश्री देकर हमें सम्मानित करना चाहिए, उन्होंने हमारी इतनी मदद करी है स्पेस टेक्नोलॉजी में। एक और सीन जो सॉर्ट ऑफ क्लाइमैक्स टाइप का साबित हुआ वो ये था कि रशिया से हमें क्रायोजेनिक इंजन की डील करनी थी। फिल्म में ऐसा दिखाया है कि ये वही रात है, वहाँ पे एक पार्टी चल रही है और उसी रात को सोवियत रूस डिसइंटीग्रेट हो जाता है और उसी रात को हम डील स्ट्राइक कर लेते हैं फटाफट क्रायोजेनिक इंजन के लिए। अगले ही दिन फटाफट अमेरिकन स्पाइस से उनके एजेंट्स की नाक से छुप करके एक एरोप्लेन से वो सारे इंजन के कुछ हिस्से भारत लाए जाते हैं। असलियत में क्या हुआ था कि भारत और रूस की डील चल रही थी क्रायोजेनिक इंजन को लेकर, एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था इंडिया और रशिया दोनों ने कि किस तरीके से किन शर्तों पर रशिया इंडिया को क्रायोजेनिक इंजन जो है वो ट्रांसफ़र करेगी टेक्नोलॉजी। ये नब्बे के दशक की बात है शुरुआत के, और उन्नीस सौ इक्यानवे में हमको पता है कि सोवियत रूस डिसइंटीग्रेट होने लगता है, उसका पतन हो जाता है वहाँ पे। इस बीच अमेरिका आके ऑब्जेक्ट करने लगता है कि रूस भारत को क्रायोजेनिक इंजन टेक्नोलॉजी नहीं दे सकता क्योंकि ये मिसाइल में इस्तेमाल की जा सकती है। ये सब उनकी चालाकी थी। असली रीज़न ये था अमेरिका का कि हमने उनसे नहीं खरीदी थी क्योंकि रूस वाले सस्ते में दे रहे थे, तो हमने रूस से खरीद ली, तो अमेरिका आके ऑब्जेक्शन करने लगा। फिर क्या हुआ, कुछ सालों के क्रम में हमने उस कॉन्ट्रैक्ट को चेंज किया और थोड़ा सा मैनिपुलेट करके धीरे धीरे वो टेक्नोलॉजी भारत लाई गई। अगले कुछ सालों में इक्यानवे में रूस डिसइंटीग्रेट हुआ था और उन्नीस सौ चौरानवे में अलग अलग महीनों में चार कंसाइनमेंट भारत आते हैं और जो चौथा और आखिरी कंसाइनमेंट था वो दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे में आना था रूस से, तीन आ चुके थे लेकिन वो नहीं आ पाता है क्योंकि तीस नवंबर उन्नीस सौ चौरानवे को इनकी गिरफ्तारी हो जाती है nambi narayanan की इसरो स्पाई केस में, और वो क्रायोजेनिक डिपार्टमेंट के हेड थे, तो वो सारा काम बंद हो जाता है वहाँ पे। तो ये कुछ मुख्य सीन्स हैं जिन्हें बहुत ही ज़्यादा ड्रामेटिक तरीके से दिखाया गया। कुछ और सीन्स भी हैं जैसे कि उन्नी नाम के जो एक साथी वैज्ञानिक होते हैं फ्रांस में, इंडिया में उनके बच्चे की मौत हो जाती है और उनके पिता का फ़ोन आता है, तो वो उन्नी को बताते नहीं हैं ये चीज़ें, क्योंकि फिल्म में ऐसा दिखाया गया है कि वो उस प्रोजेक्ट के बहुत क्रूशियल पार्ट पे थे और उन्नी का होना वहाँ पे बहुत ज़रूरी था और वो देश हित के लिए उन्होंने उसको नहीं बताया, कैसे भी करके उन्हें वो पूरा करना था। और फिर वो थप्पड़ मारता है जब उसको पता चलता है बाद में। पूरा सीन एक्यूरेट नहीं है, ऐसी एक घटना घटती है। उस व्यक्ति का नाम लेकिन उन्नी नहीं था, कुछ और था। वो तीन महीने की ट्रेनिंग पर फ्रांस आए थे, उनका क्रूशियल रोल भी नहीं था, बस उनकी ट्रेनिंग थी। nambi narayanan ने ये सोच के कि इसके करियर के लिए ये ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि बच्चे का तो जो होना था वो हो ही गया, तो प्योरली उस पर्पज़ से कि इसके करियर के लिए, प्रोजेक्ट के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं थे, ना ही उसने थप्पड़ मारा ना ही कुछ किया। वो जब इंडिया पहुंच जाता है और वहाँ रास्ते में एक साथी उसको बताता है कि ऐसा ऐसा हो गया, फिर वो लेटर लिख के इनको बताता है कि तुमने ये ठीक नहीं किया, लेकिन उसी लेटर में ये भी कहता है कि एक तरीके से तुमने ठीक भी किया। तो इस फिल्म को किसी भी तरीके से एक एक्यूरेट बायोग्राफिकल अकाउंट की तरह कंसीडर मत कर लीजिएगा। इन चीज़ों को गलत दिखाने के अलावा बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो छूट गई हैं, क्रूशियल चीज़ें। उनका बचपन कैसा था, फैमिली बैकग्राउंड क्या था, कॉलेज के दिन प्रोफेसर्स के साथ उनका क्या रिश्ता था, फिर एक बड़ी दुर्घटना जो कॉलेज के टाइम पर घट जाती है और कैसे वो आगे बढ़ते हैं, उनकी पहली नौकरी शुगर फैक्ट्री में और उससे जो सीखें मिलती हैं इनको, फिर वहाँ से रेजिग्नेशन ये क्यों देते हैं, घर पे क्या स्थिति होती है, फिर कैसे एक्सीडेंटली संयोगवश इसरो ज्वाइन कर लेते हैं, इसरो में किस तरीके से विक्रम साराभाई इनको मेंटर करते हैं। इन दोनों का रिश्ता है एक तरीके से गुरु और शिष्य का, बहुत क्लोज रिश्ता। इसरो कैसे एक स्टार्टअप तरीके का बहुत ही सरकारी ऑर्गेनाइजेशन टाइप का काम नहीं करता था इसरो, विक्रम साराभाई बहुत अलग टाइप के आदमी थे। ये पूरा डिस्क्रिप्शन आपको किताब में मिलता है, बहुत बढ़िया, और ये सारी चीज़ें फिल्म में तो नहीं है। और मैं ये बात समझता हूँ कि एक दो घंटे की मूवी में ये सारी चीज़ें नहीं दिखाई जा सकती हैं। फिल्म मेकिंग एक बिल्कुल अलग फॉर्म ऑफ स्टोरी टेलिंग है और किताब एक अलग फॉर्म है, तो उस चीज़ को मैं समझता हूँ। फिर भी कुछ और चीज़ें जो फिल्म से मुझे मिसिंग लगती हैं वो है कुछ मशहूर हस्तियों का उससे गायब होना, शायद समय सीमा के कारण, जैसे कि टी एन सेशन जो बाद में चीफ इलेक्शन ऑफिसर बनते हैं, बड़े मशहूर, पूरा कोहराम मचा देते हैं, एकदम जलवा काट देते हैं, लेकिन उससे पहले वो इसरो में एडमिनिस्ट्रेशन का काम देखते थे और उनका क्या योगदान है इसरो के विकास में, भारत के स्पेस सेक्टर के विकास में, क्या रिलेशन था nambi narayanan का टी एन सेशन से और क्या वो आदमी थे, वो चीज़ मिस कर देते हैं। और सिर्फ ये तथाकथित बड़े-बड़े काम करने वाले नहीं, जिन्हें हम छोटा काम भी समझते हैं, जैसे वेल्डर का काम, आप क्या क्या ही योगदान आपने सोचा होगा, लेकिन उन्होंने राज नाम के एक वेल्डर का भी जिक्र किया है जिसका बहुत महत्वपूर्ण योगदान था पी एस एल वी के निर्माण में और इंडिया को मार्स तक पहुंचाने में। तो इन सभी लोगों का जिक्र उस किताब में बड़े अच्छे से मिलता है। अच्छा, मूवी में ये कैसे दिखाया गया है कि nambi narayanan ही हर बार स्पॉटलाइट में रहते हैं और सारे ज़रूरी काम वही कर रहे होते हैं, हर चीज़ में वही लीड ले रहे होते हैं, लेकिन बुक में ऐसा बिल्कुल नहीं दिखता है। ये दूसरे लोगों को, उनके कॉन्ट्रीब्यूशंस को और उनके रोल को इंडियन स्पेस सेक्टर में काफ़ी अच्छे से हाईलाइट करते हैं, उसको डिस्कस करते हैं। और नंबी को एक परफेक्ट तरीके का आदमी दिखाया गया है मूवी में, ऐसा भी वो बुक में नहीं दिखता है। वो अपनी खामियों, अपनी कमियों पर भी रिफ्लेक्ट करते नज़र आते हैं, जो कि एक जेन्युइन आदमी, मतलब कोई भी होगा तो वो करेगा ही। तो ये बड़ी दिक्कत होती है फिल्म के साथ, असली कहानी जाननी है तो किताब पढ़िए। साइंस और स्पेस में इंटरेस्टेड जो लोग हैं उनके लिए ये मैं कहूँगा कि मस्ट रीड है। ISRO spy case Nambi Narayanan में जिन लोगों की दिलचस्पी जागी है उनको ज़रूर पढ़नी चाहिए ये। और अगर कोई एस्पायरिंग साइंटिस्ट है या जो सरकारी सिस्टम में लोग जाना चाह रहे हैं और देश के लिए कुछ करने के सपने देख रहे हैं, उनको ये ज़रूर पढ़नी चाहिए कि किस तरीके से भारतीय सरकारी व्यवस्था में काम होता है, किस तरीके से अड़चनें आती हैं और अड़चनों को कैसे ओवरकम किया जा सकता है, कई बार रूल्स को तोड़कर भी। ये हमें इस किताब से कुछ वैल्यूएबल लेसन्स मिलते हैं। तो जो लोग एस्पायर कर रहे हैं to be a scientist, ISRO में जाने का, डीआरडीओ में जाने का और भी कुछ अच्छा करने का, सरकारी तंत्र में जाने का, उनको ये किताब ज़रूर पढ़नी चाहिए। अच्छा, सारी चीज़ें जोड़ घटा के टू सम इट अप, किताब काफ़ी अच्छी है और फिल्म के मुकाबले तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। लेकिन फिल्म का भी बहुत बहुत धन्यवाद कि उसने मुझे इनकी कहानी में, इसरो स्पाई केस में बहुत ज़्यादा दिलचस्पी दिलाई। तो सब चीज़ों का योगदान है, सबकी अपनी भूमिका है। और मैं ये समझता हूँ कि किताब हर कोई नहीं पढ़ सकता है, हर किसी के पास उतनी सहूलियत और उतनी फुर्सत नहीं है जितनी मेरे पास है। इस किताब का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यार बढ़िया बढ़िया किताबें थोड़ा सा हमको भी कमेंट सेक्शन में सजेस्ट कर दीजिएगा। मैंने बहुत किताबें पढ़ी नहीं है, मुझे बार बार पढ़ के यही रियलाइज़ होता है। बहुत सारे लोग बहुत अच्छी अच्छी कमेंट्स करते हैं, बहुत एनरिच करते हैं मेरे नॉलेज को। चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए और जिन लोगों को इंटरेस्ट हो सकता है उनके साथ शेयर ज़रूर करिएगा। और इनकेस आप वंडर कर रहे हैं तो ये आर्टिफिशियल बैकग्राउंड नहीं है, मैं अपने गांव में हूँ, वीडियो शूट कर रहा हूँ। लाइट फ्लक्चुएट हो रही है, लगता है बारिश आने वाली है, तो मैं जाता हूँ अब।
ओ देखी जिंदगी हजारों की, रंग फीके हैं बुरी हालत है दीवारों की, हालत है दीवारों की।